अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं चौली की तरकारी, जो बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी और इजी बनती है। इसे हम टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। जिस तरह से मैंने बताया है, इस तरीके से आप बनाइए, ये बहुत ही मज़ेदार बनती है। मेरे चैनल पे नए हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक कुकर में हम तेल लेंगे। इसमें हमने ये जो प्याज लिए हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। मैंने प्याज को थोड़ा सा फ्राई करके पेस्ट बना लिया था। चार पांच हरी मिर्ची लेंगे, इनको हल्का सा भुनेंगे तेल में। देखिए इस तरह से। अब इसमें हमने ये चौली डाला है, इसे मैंने ओवरनाइट भिगा के रख दिया था। आप चाहें तो एक घंटा पहले भी नीम गर्म पानी में रख सकते हैं। नमक डालेंगे और हल्दी पाउडर और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप एक घंटा पहले भी इसको भिगा सकते हैं। ये उसी तरह से बनेगी जैसे अगर आप रात भर रखेंगे तो उसमें भी अच्छे से पक जाएंगी। इस तरह से हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है और उसमें ढक्कन लगाकर इसे दस पंद्रह मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दीजिए। स्लो आंच पे रखिए। देखिए कुकर की सीटी खुल गई है मेरी, सारा धुआं निकल चुका है। अब हम इसे खोलेंगे। हमारी चौली तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनी है। देखिए ये गल चुकी है एकदम अच्छे से। इस तरह से आप चेक कर लीजिए। देखिए कितनी अच्छी बनी है, आराम से टूट रही है और दाने भी अच्छे अच्छे हैं इसके। इस तरह से ये तैयार हो चुकी है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।